जो Rhinoplasty कराना चाहते हैं लेकिन मन में एक डर बैठा रहता है सर्जरी के नाम से, उनको क्या कहना चाहेंगे?
डर तो मुझे भी सबसे ज़्यादा था और बाद में मैंने कंफर्म कर लिया कि नहीं अब करवानी है Rhinoplasty तो सुनील सर से ही करवानी है।
एकदम नेचुरल लग रहा है सर का नोज़। हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ हैं जिगर जी जो कि मोरबी गुजरात में रहते हैं और यहाँ पे आए थे Dr Sunil Tanvar जी से इन्होंने करवाया है सेप्टो Rhinoplasty. और जिगर जी से हम जानेंगे कि उनका एक्सपीरियंस पूरा ये कैसा रहा यहाँ पर।
आ, मैं गुजरात से हूँ, मोरबी सिटी से। मैंने काफ़ी सर्च किया था सर सर के बारे में और उससे पहले दूसरे डॉक्टर के बारे में कि Rhinoplasty करवानी है, लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा था। बाद में मैंने सर के बारे में सोचा, फिर मैंने उसके बारे में सर्च किया, मैंने रूबरू विज़िट की, मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ आके। और बाद में मैंने कंफर्म कर लिया कि नहीं अब करवानी है Rhinoplasty तो सुनील सर से ही करवानी है। और बाद में मैंने स्टार्ट कर दिया, फिक्स कर लिया कि भाई करवानी है अब। मैंने तारीख ली, यहाँ आया, दो दिन में मैं Rhinoplasty करके वापस घर भी चला गया। और बाद में घर जाके मुझे एक बार भी फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी कि सर मुझे कोई दिक्कत हो रही है, क्योंकि उसका काम ही इतना परफेक्ट था। बाद में मैंने दो बार विज़िट की है उसके बाद, और दोनों बार बेहतर हो गया है मेरा नाक, और इस बार तो सबसे बेहतर है, सबसे अच्छा है। तो ऑल ओवर मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ
आ, सर आप हमारे उन व्यूअर्स को क्या कहना चाहेंगे जो Rhinoplasty कराना चाहते हैं लेकिन मन में एक डर बैठा रहता है सर्जरी के नाम से, उनको क्या कहना चाहेंगे?
है। डर तो मुझे भी सबसे ज़्यादा था, शायद दूसरे किसी को नहीं होगा उतना डर मुझे था कि कितने सवाल मन में आ रहे थे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, जब आपको बेहोश करते हैं अगर आप होश में नहीं आए तो काफ़ी सारे सवाल थे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, Rhinoplasty बहुत ही ईजी है और सर के पास तो बहुत ईजी है, ज़्यादा ईजी है, क्योंकि उसके पास नॉलेज इतना है सर के पास, इसलिए इतना डरने वाली बात नहीं है। छोटा मोटा ऑपरेशन जो होता है वही है, हमें कभी करवाना किया नहीं इसलिए डर लगता है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। अगर सर कर रहे हैं तो ऐसा कुछ नहीं है, इजी है ऑपरेशन।
सर बहुत सारे लोगों को ये भी मन में रहता है कि कहीं कोई टाँकों के निशान वगैरह, कोई ऐसे निशान तो नहीं आ जाएंगे चेहरे के ऊपर, इस तरह की कोई चीज़ तो नहीं हो जाएगी। तो आप लोग सब खुद ही देख पा रहे हैं, मैं आपको एक क्लोज व्यू दे रही हूँ सर का, तो आप देख पाएंगे कि सर के नोज़ पे, नोज़ के आसपास कहीं पे भी किसी भी तरीके का कोई भी निशान नहीं है। एकदम नेचुरल लग रहा है सर का नोज़। तो खुश हैं सर आप अपने नोज़ से?
एकदम मैम, बहुत बढ़िया।
Thank you so much sir.
Thank you ma'am.